हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, आज मैं अपने garden का तो विजिट आपको कराऊंगा ही, साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से मैं इन पौधों की केयर करता हूं और साथ ही साथ garden को जब आप पूरा देखेंगे तो garden का सेटअप भी आपको पता चलेगा और आप भी अपने garden को जो है कुछ इस तरीके से धीरे-धीरे सेटअप में ला सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप मैं बताता जाऊंगा कि शुरुआत में आपको किस तरह से पौधों को लगाना है और उसके बाद धीरे-धीरे किस तरह से इस तरह के एक गेटअप में लाना है। तो चलिए देखते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, आज के gardening की शुरुआत करते हैं घर के आंगन से। किस तरह से जो ऊपर का garden है वो दिखाई देता है। और कई बार मैंने आपको बताया है जब भी मैं ऊपर वीडियो करता हूँ कि सामने से जो है काफ़ी अच्छा लगता है। ये जो इतने भी बेलदार पौधे हैं तो उसमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और ख़ास तौर से ये जो आप देख रहे हैं पर्पल कलर के फूल, जिसको हम मॉर्निंग ग्लोरी कहते हैं, तो इसकी बेल काफ़ी नीचे नीचे तक लटक रही है। तो मॉर्निंग ग्लोरी और साथ में जो, अ, पीले रंग के या पीच कलर के और जो पर्पल और गुलाबी शेड के यहाँ पर फूल आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसको हम अलमांडा के नाम से जानते हैं, तो काफ़ी खूबसूरत दिखाई देता है और दूर सड़क से ही आने जाने वाले जो है इसको देखते रहते हैं। दोस्तों, हर कोई चाहता है कि अपने घर में एक सुंदर सा garden हो, दूर से अच्छा दिखाई दे, आंगन में कोई भी एंट्री करे तो एक जो पॉजिटिव एनर्जी है वो उस चीज़ को महसूस करे। और साथ ही जब भी आप ऐसे वातावरण में रहते हैं तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी का अनुभव करते हैं। तो दोस्तों, इसी पॉजिटिविटी को कैसे बनाए रखेंगे, किस तरह से अपने garden को इस तरह बनाएंगे, तो आज सारी बातों को मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, इस सेक्शन को मैंने इससे पहले कई बार दिखाया है कि यहाँ पर जो है अलग-अलग तरह के फूल इस कॉर्नर में हो रहे हैं और सब के सब जो है बेलदार फूल है। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो ये, अ, पैशन फ्लावर या राखी फूल हम कहते हैं। बिल्कुल देखने में राखी के जैसा लगता है, जैसे कि हम अपने बचपन में कलाइयों में बांधा करते थे, तो बिल्कुल वही राखी है। तो इस तरह के जो बड़े-बड़े फूलों वाले जो पौधे हैं वो एक किनारे लगे हुए हैं और ये सब पौधे जो है इस समय तो थर्माकोल की पेटियों में मैंने लगाए हैं, लेकिन शुरू से ऐसा नहीं था।
दोस्तों, gardening की शुरुआत मैंने पॉलीथीन से और कट्टों से ही की थी। शुरुआत में अगर आप देखें एकदम 2020 में मई जून के जो वीडियो है वो अगर आप देखेंगे तो पूरा छत जो है खाली था और उस समय जो है कुछ चावल के कट्टे, कुछ पॉलीथीन, तो इन्हीं सब का यूज़ करके मैंने gardening की शुरुआत की थी। धीरे धीरे वो पौधे जो है बड़े होते गए। शुरुआत में मैंने जो है सब्जियों से शुरुआत की थी, जिससे कि बहुत जल्दी garden जो है भर जाता है और एकदम हरा भरा दिखाई देता है और साथ ही जो है सब्जियां भी खाने को मिलती हैं। फिर धीरे धीरे कुछ फूलों के पौधे को मैं ले आया। नीचे ग्राउंड garden में कई सारे फूलों के पौधे थे, तो कुछ कटिंग से भी जो है नए पौधे बनाने की कोशिश की। काफ़ी सारे जो गुड़हल है उसके ब्रांचेस अलग-अलग जगह से लेकर के आया। तो धीरे-धीरे कुछ पौधे हमने छोटे-छोटे जो भी डिब्बे होते थे घर में या कंटेनर जो टॉफ़ी वगैरह की होती थी तो उसको मैं पास के किराने के दुकान से ले आता था, या जो तेल का पीपा होता है तो वो बीस-बीस रुपए के मिल जाते थे, तो उसको ला कर के उसको दो टुकड़े करके दो-दो कंटेनर बना लिया। तो इस तरीके से gardening करता रहा। इसके बाद दोस्तों 10-20 रुपए के जो भी pot उस समय हमें मिल पाते थे, नर्सरी pot हो या जो गली में फेरी वाले आते हैं प्लास्टिक के सामान लेकर के, तो उनके पास मिल जाते थे या डस्टबिन मिल जाते थे 10 रुपए में, तो उन सबको लेकर के उसमें फिर कुछ-कुछ पौधे लगाना शुरू किए। तो इस तरीके से gardening जो है छत के ऊपर धीरे-धीरे स्टार्ट हुई और धीरे-धीरे जो है ये भी समझ में आने लगा कि कौन से पौधे जो है किस कंडीशन में सरवाइव करते हैं। कुछ मिट्टी के pot भी इधर-उधर से शुरुआत में जो है मैं लाता रहा था, तो अब तो धीरे-धीरे मिट्टी के pot जो है काफ़ी कम हो गए, पुराने वाले जो हैं बस वही कुछ एक बचे हैं। और मोस्टली जो है इस समय थर्माकोल की पेटियाँ मेरे पास है, कुछ सीमेंट के pot है और कुछ जो है प्लास्टिक के pot है। पौधे जब भी जो है लगाने की हम शुरुआत करते हैं शुरू में, तो काफ़ी जो गलतियां हैं वो हमसे होती है। इसलिए जो भी नए गार्डनर हैं उनको कभी भी महंगे प्लांट नहीं खरीदने चाहिए। आसपास में जो भी प्लांट अवेलेबल है या किसी के घर में या पड़ोस में, तो वहीं से ला करके उसकी शुरुआत करनी चाहिए। कुछ कटिंग आप लगा सकते हैं, या जो सस्ते प्लांट है या कम रेंज के प्लांट है तो उसको लगा करके gardening की शुरुआत करनी चाहिए। धीरे-धीरे जैसे जैसे आप पुराने होते जाती हैं, gardening का अनुभव होता जाता है और फिर जो है आपको किसी को बताने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती कि आपको कौन सा पौधा कैसे लगाना है।
अनुभव ही सबसे बड़ा दोस्तों गुरु होता है और कोई भी कुछ भी बताए, अनुभव के सामने सभी चीज़ें फीकी पड़ जाती है। दोस्तों, हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि अचानक से gardening का कोई वीडियो देखा जो कि काफ़ी खूबसूरत पौधों से भरा हुआ है और अचानक से बहुत सारे पौधे घर में लेकर के आते हैं, बहुत सारे प्लांटर लेकर के आते हैं और पूरा घर सजा देते हैं, लेकिन कुछ ही समय में वो सारी चीज़ें जो है ख़राब होने लगती है और अधिकतर लोगों का जो मन है वो टूट जाता है और garden को एक जो है बोझिल चीज़ समझने लगती हैं। तो कभी भी आप ऐसा ना करें, अगर आपने gardening नहीं की है तो एक साथ कभी भी जो है बहुत सारे पौधे घर में ना लाए, बस दो चार प्लांट से ही शुरुआत करें। पहले उनको बचा करके देखें कि किस तरीके से वो सरवाइव कर रही हैं और उसके बाद धीरे धीरे एक दो एक दो करके ही आप plants को बढ़ाएं। अचानक से जब आप बहुत सारे पौधे लाते हैं तो आपका पूरा जो टाइम टेबल है वो बिगड़ जाता है। आप पौधों के साथ और अपने काम के साथ एडजस्ट नहीं कर पाते और इसी कारण से उसमें कभी जो है बहुत ज़्यादा देखभाल करते हैं तो लगातार रोज़ाना पानी डालते रहते हैं, तो कभी तरह तरह के जो खाद है वो अप्लाई करते रहते हैं और इसी से जो है आपके plants मोस्टली ख़राब होते हैं। दोस्तों, अगर आप नए गार्डनर हैं या gardening का अनुभव आपको नहीं है तो अवश्य से जहाँ भी जिस भी नर्सरी में जाए उनसे ज़रूर पता करें कि जो प्लांट आप ले रहे हैं तो ये जो है कैसी जगह पर चलेगा, पानी की कितनी ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी। तो इंडोर आउटडोर सब कुछ आप जो है उनसे पूछ लें और तभी उस प्लांट को ले और कोशिश करें कि बिल्कुल इजी ग्रोइंग प्लांट ले जो कि फंगस वगैरह का अटैक जिसमें ज़्यादा ना हो, इस तरह का खतरा ना रहे और बिल्कुल किस जगह पर लगाए, कैसे लगाए वो भी आप उनसे पूछ सकते हैं। दोस्तों, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो नर्सरी से ही प्लांट खरीद करके वहीं पर गमले में उनसे लगवा करके ले आते हैं, तो वो तरीका भी जो है गलत है, क्योंकि वहाँ होता क्या है कि फटाफट फटाफट से जो नर्सरी वाले हैं गमले के अंदर सीधा सीधा जो मिट्टी है या थोड़ी सी गोबर की खाद उसमें मिला करके फटाफट से उसको लगा देते हैं और होल्स को कैसे कवर करना है तो उसका ध्यान नहीं रखते हैं। बेटर है कि आप घर में ला कर के ख़ुद अपने हाथों से सॉइल तैयार करके ही उसको लगाएं।
गमले की मैं बात करूँ तो सबसे अच्छा तो रहता है कि शुरुआती अगर आप हैं तो मिट्टी के गमलों का यूज़ करें। उसमें प्लांट मरने के चांसेस काफ़ी कम रहते हैं। नीचे से अगर उसके होल्स बंद भी हो जाते हैं तब भी जो पानी है वो उसमें नहीं जमता। मिट्टी की जो परतें होती है, जो उसके गमले होते हैं, तो उसमें से जो सूक्ष्म छिद्र होते हैं तो पानी जो है उसके थ्रू बाहर आ जाता है, जिससे कि मिट्टी जो है अंदर गीली नहीं रहती। दोस्तों, मिट्टी का गमला ले रहे हैं तो नीचे अगर एक होल भी हो, थोड़ा सा बड़ा हो, तो उससे आपका काम बन जाएगा। लेकिन अगर आप प्लास्टिक का गमला यूज़ कर रहे हैं तो उसमें कम से कम सात आठ होल आप ज़रूर उसमें बना लें। और अगर आप सीमेंट का गमला यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी मोस्टली एक ही होल रहता है, तो उस होल को थोड़ा सा बड़ा ज़रूर रखें। और ये जितने भी आप गमले ले रहे हैं, कोई भी ले रहे हैं, तो नीचे जो है अधिकतर लोग क्या होता है कि एक टुकड़ा जो है लगा देते हैं, कोई भी टेक या गमला का टूटा हुआ कोई टुकड़ा लगा देते हैं, या ईंट का कोई टुकड़ा लगा देते हैं, या कोई चपटा सा पत्थर रख देते हैं। तो इस तरह से एक अगर टीक आप लगाएंगे तो वो अधिकतर चांसेस है कि मिट्टी चारों किनारे से आकर के वो बंद हो जाए, तो इसी से नीचे पानी जम जाता है और प्लांट आपका रूट रोटिंग जो है होने लगता है, नीचे से सड़ने लगता है। तो हमेशा कोशिश करें कि नीचे जो है बजरी या जो कंकड़ पत्थर है उसकी पूरी एक लेयर जो है आप लगा दें लगभग एक इंच की, और उसके ऊपर कुछ रेता छिड़क दे। चाहे तो आप कुछ कंकड़ पत्थर रख कर के, अगर रेता नहीं है तो आपके पास अगर धान का छिलका है जिसको हम राइस हस्क कहते हैं तो वो है, तो उसको आप रख सकते हैं, या नारियल के रेशे वगैरह हैं उसको रख सकते हैं। कोई भी ऐसी चीज़ जिससे कि पानी छन करके नीचे चला जाए तो वो आप रख सकते हैं। और इन सब से ये होता है कि जो मिट्टी आप गमले में भर रहे हैं तो वो मिट्टी जो है बह करके फिर नीचे के छिद्रों से बाहर नहीं आता है। दोस्तों, नीचे इस तरह से जो व्यवस्था है वो करने के बाद जो भी आप सॉइल बनाएं तो कोशिश करें कि सॉइल में मोस्टली जो है आपका सिक्सटी परसेंट जो भी garden सॉइल है वो है वो आप ले लें, और थर्टी परसेंट जो है वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद का यूज़ करें, और दस परसेंट जो रेता है या जिसको आप बालू कहते हैं, रिवर सैंड कहते हैं, तो उसका यूज़ करें। और इस तरह के मिट्टी में आप कोई भी पौधा लगा देंगे बहुत अच्छे से वो सरवाइव करेगा। शुरू में जब आप कोई भी पौधा लगाते हैं तो उसको दो तीन महीने तक कोई भी खाद देने की आपको आवश्यकता नहीं है। जो शुरू में आपने मिट्टी बनाई है तो उसी से पौधा सारी एनर्जी लेता रहेगा।
दोस्तों, अधिकतर जो शुरुआती गार्डनर है वो ये गलती करते हैं कि pot में होल जो है कम रहने देते हैं, एक या दो ही रहने देते हैं और उससे जो है पौधे में नुकसान होता है। और कई लोगों को तो ऐसे देखा है कि वो pot में होल भी नहीं करते, नीचे से वो कहते हैं कि हम पानी कम डालेंगे जिससे कि जो है पौधे में बार बार पानी डालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और पानी बह कर के नीचे भी नहीं आएगा। तो ये भी एक गलती है। बिना छेद के आप जितनी भी कोशिश करें पौधे में जो है पानी वो जम जाएगा pot के अंदर और पौधा ख़राब होने लगेगा। इसके अलावा दोस्तों, जो बहुत सारे लोग गलती करते हैं वो ये कि एक साथ बड़े pot में जो भी पौधा है उसको ला कर के लगा देते हैं और बड़े pot में होता ये है कि ऊपर से जो भी आप पानी डालती हैं वो नीचे चला जाता है और ऊपर जो है सूख जाता है, जिसके कारण कि वो पौधा जो है बहुत जल्दी फिर मरने लगता है। तो हमेशा कोशिश करें कि आप जब भी नर्सरी से पौधे ख़रीदें तो छोटा जो पौधा होता है उसको छोटे pot में ही लगाएं। अगर आप जो है एक फुट हाइट के पौधे ख़रीद रहे हैं तो आठ इंच से ज़्यादा बड़े pot में आप उसको ना लगाएं। कोशिश करें कि शुरुआत छः इंच, आठ इंच, दस इंच तक ही आप करें। इससे बड़े pot में आप शुरुआत में कोई भी पौधा ख़रीदे तो उससे बड़े pot में ना लगाएं। और पौधा जब एक दो साल का हो जाए तब आप उसको बारह इंच के pot में करें और उसके बाद चाहे तो आप बारह इंच के pot में ही रिपोर्ट कर सकते हैं दोबारा से, और चाहे तो उससे बड़े pot में भी जा सकते हैं। दोस्तों, गमले में लगे हुए पौधे को हमेशा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र देने की कोशिश करें और कोशिश करें कि घर में जो भी आपके किचन वेस्ट है, जो फलों के छिलके हैं, सब्जियों के छिलके हैं, तो उसको एक ड्रम में या किसी बाल्टी में रखें और बाल्टी में जो है आप पानी भर करके रखें। अच्छा तो यही होगा कि आप बड़ा सा कोई ड्रम ले लें और ड्रम में आधे से ज़्यादा पानी से भर दें और उसके अंदर सब्जियों के छिलके, फलों के छिलके इनको आप डालते रहें। और एक बार जब आप उसमें डालना शुरू करेंगे तो उसके 25 दिन के बाद या 20 दिन के बाद वो जो पानी है उसमें से आप एक डिब्बे में जो है पानी निकाल ले, उसको थोड़ा सा छान ले ताकि सब्जियों के छिलके वगैरह पानी में ना रहे। तो छान करके दोबारा से सब्जियों के छिलके को तो उसी ड्रम में रहने दें और वो जो पानी है उसको जितना पानी आपने वहाँ से निकाला है उसके दुगने तिगुने पानी में मिला करके आप अपने पौधे को जब भी पानी देने की बारी हो तो उस तरह के पानी को आप दें। अगर आप ऐसा कंटिन्यूसली करते रहेंगे तो बाहर के जो खाद वगैरह है उसकी ज़रूरत बहुत कम आपको पड़ेगी, उसी से पौधा काफ़ी अच्छा आपका होने लगेगा और फूल भी अच्छे आएंगे, साथ ही पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी।
इसके अलावा दोस्तों प्याज के छिलके हैं, लहसुन के छिलके हैं, तो ये काफ़ी काम के हैं। तो इनको आप अलग से लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐसे ही बना सकते हैं। उसके लिए एक अलग डिब्बा ले ले या कोई pot ले ले, तो उसी के अंदर जो है पानी डाल करके उसी में प्याज के छिलके वगैरह को आप भिगो दें और जब भी पानी देने की ज़रूरत हो बस वही वाला पानी आप उसमें से निकालें और दो तीन गुना चार गुना ज़्यादा पानी में उसको मिला करके उस पानी को आप अपने पौधों में थोड़ा-थोड़ा दे दें। तो इस तरीके से जो न्यूट्रिशन है वो पौधे को इससे भी मिलता रहेगा। और इसके अलावा जो सरसों की खली है तो वो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है हर तरह के पौधों के लिए, तो उसको भी आप इसी तरीके से जो है भिगो सकती हैं। एक मुट्ठी सरसों की खली यानी कि लगभग 100 ग्राम जो सरसों की खली है उसको आप भिगो करके रख सकते हैं। शुरुआत में एक लीटर पानी में आप भिगो करके रखें और चार पाँच दिन के बाद उसी को जो है आप एक बाल्टी पानी में मिला लें। यानी कि जो 100 ग्राम सरसों की खली है वो 15 लीटर पानी में जो है वो डाइल्यूट होगा और वही पानी थोड़ा-थोड़ा आप अपने पौधे को देंगे। तो बीच-बीच में ऐसा करते रहें, पंद्रह दिन बीस दिन के बाद इस तरह से जो है आप करते रहेंगे। अलग-अलग समय में अलग-अलग जो चीज़ें मैंने बताई है तो उसका यूज़ करते रहेंगे तो आपको बाहर से किसी प्रकार के खाद को देने की आवश्यकता नहीं होगी और इसी से आपके पौधे को पूरी एनर्जी मिल जाएंगी और आपके पौधे में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होने लगेगी। दोस्तों जितने भी फूलों के पौधे हैं लगभग लगभग सभी में धूप की ज़रूरत होती है और चार पाँच घंटे की धूप की ज़रूरत होती है। तो अगर आप फूलों के plants खरीद रहे हैं तो कोशिश करें कि ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर कि चार पाँच घंटे की जो धूप है वो तो आती ही आती हो। और अगर आपके घर में धूप नहीं आती, ऐसा एरिया नहीं है, तो फूलों के पौधे आप ना खरीदें। बेहतर है कि आप जो सुंदर सुंदर हरे भरे पत्तों वाले जो पौधे हैं वो ख़रीदें, सजावटी पौधे ख़रीदें जो कि सेमी शेड में चलते हैं, लेकिन उसको जो है आप खुले में ही रखें, बरामदा नुमा जगह में रखें या जहाँ पर जो है हवा जो है चलती रहती है ऐसी जगह पर आप बाहर ओपन में रखें, तो ऐसे में वो पौधे काफ़ी सुंदर लगते हैं। इंडोर अगर आप पौधे को रखना चाहते हैं घर के अंदर तो हमेशा आप पौधे को अंदर बाहर करते रहे, एक साइड पौधा बाहर हो एक साइड अंदर हो, तो उससे क्या होगा कि आप जो है कभी अंदर से जब भी बाहर जाएंगे तो बाहर वाला अंदर ला के रख देंगे और अंदर वाला फिर बाहर कर देंगे। तो इस तरह से हर एक दो दिन में रूटीन आप बनाए रखें तो इंडोर भी आप इस तरीके से प्लांट को रख सकते हैं।
दोस्तों, कई लोग पौधे को रोज़ाना पानी देते हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि हर एक पौधे को रोज़ाना पानी चाहिए। तो आप हमेशा चेक करें पानी देने से पहले कि उसके pot की मिट्टी जो है गीली तो नहीं है। अगर आपको थोड़ा भी गीला लगे तो आप उसमें पानी ना दें। pot की मिट्टी अगर आपको सूखा लगे या पौधे में हल्का सा जो मुरझाना है वो आपको नज़र आए तो ऐसे में आप पानी दें, तो ऐसे में आपका जो पौधा है बहुत अच्छा सर्वाइव करेगा। गीली मिट्टी में अगर आप पानी डालेंगे तो उससे पौधे के मरने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाती हैं। उम्मीद है दोस्तों आज के वीडियो में जो भी जानकारी मैंने आपको दी है, ख़ास तौर से जो newgardener है उनके लिए काफ़ी अच्छा रहा होगा और आप सब इसी तरीके से जो है धीरे-धीरे अपने gardening को बढ़ाएंगे और अपने घर में भी एक सुंदर सा बगीचा बनाएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए विदा और देखते रहिए Hamari Bagiya। नमस्कार।